2023 में कुल दो चंद्र ग्रहण लगेंगे। जाने सही तारीख और समय किन किन देशों में दिखाई देगा, संपूर्ण जानकारी। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे साल 2022 में कुल दो चंद्र ग्रहण लगेंगे। इनमें से ये जो चंद्र ग्रहण है ये कब और कहां-कहां और किस-किस देश में दिखाई देगा, क्या भारत में दिखाई देगा या नहीं, भारत के अलावा किन-किन देशों में ये चंद्र ग्रहण दिखाई देंगे, इसके अलावा ये ग्रहण किस तारीख को किस समय दिखाई देंगे, इसकी भी जानकारी, साथ ही ग्रहण का सूतक काल लगेगा या नहीं और यदि लगेगा तो सूतक काल का समय क्या होगा, इसकी भी जानकारी दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। बहुत ही जल्द 2023 आने वाला है। अब आप ये भी जानना चाहते होंगे कि साल 2023 में यानी कि कितने चंद्र ग्रहण लगेंगे, तो दो चंद्र ग्रहण लगेंगे। जी हाँ, यानी कि चंद्र ग्रहण दो लगेंगे। हालांकि वैसे तो टोटल चार ग्रहण लगेंगे, दो सूर्य ग्रहण और दो चंद्र ग्रहण, लेकिन आज हम इस वीडियो में चंद्र ग्रहण की बात कर रहे हैं। हिंदू धर्म में ग्रहण का बहुत ही अधिक महत्व होता है। वैज्ञानिक नज़रिए से देखें तो ग्रहण एक खगोलीय घटना है, लेकिन ज्योतिष की नज़रियों में इसका बहुत अधिक महत्व होता है। ज्योतिष के अनुसार ग्रहण की घटना व्यक्ति के जीवन पर विशेष प्रभाव डालती है। खासकर गर्भवती महिला पर ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार ग्रहण का अशुभ प्रभाव पड़ता है। ग्रहण के समय निकलने वाली किरणें और तरंगें गर्भवती महिला को बहुत ही नुकसान पहुंचाती है, इसलिए ग्रहण के दौरान सभी लोगों को सावधानी जरूर बरतनी चाहिए। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं साल 2023 में लगने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में। दोस्तों, साल 2023 में साल 2023 में कुल दो चंद्र ग्रहण लगेंगे, जिनमें से पहला चंद्र ग्रहण 5 मई 2023 दिन शुक्रवार को लगने जा रहा है। ये एक उपछाया चंद्र ग्रहण है। यूं तो छाया चंद्र ग्रहण बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली नहीं होता, क्योंकि इसमें चंद्रमा की काली छाया पृथ्वी पर नहीं पड़ती, इसमें पृथ्वी की बाहरी छाया चंद्रमा पर पड़ती है, इसलिए इस ग्रहण में चंद्रमा थोड़ा सा मटमैला या फिर मलिन हो जाता है। और बात करें इस चंद्र ग्रहण के समय की, तो ये ग्रहण का उपछाया से पहला स्पर्श रात्रि आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर होगा और ग्रहण का परम ग्रास रात्रि दस बजकर तेईस मिनट पर रहेगा। तो वहीं उपछाया से अंतिम स्पर्श रात्रि एक बजे रहेगा। इस उपछाया ग्रहण की कुल अवधि लगभग चार घंटा पंद्रह मिनट की रहेगी। और ये चंद्र ग्रहण दक्षिण पूर्वी यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर में दिखाई देगा। लेकिन ये चंद्र ग्रहण केवल उपछाया चंद्र ग्रहण के रूप में ही दिखाई देगा। उपछाया ग्रहण ज़्यादा प्रभावशाली नहीं माने जाते, इसलिए इनका सूतक काल भी भारत में मान्य नहीं होगा। चलिए अब बात करते हैं दूसरे चंद्र ग्रहण की। साल 2023 का दूसरा चंद्र ग्रहण 29 अक्टूबर 2023 दिन रविवार को लगने जा रहा है। ये एक खंडग्रास चंद्र ग्रहण है। इसमें पृथ्वी चंद्रमा को आंशिक रूप से ढक लेगी। अब बात करें इस चंद्र ग्रहण के समय की, तो इस ग्रहण का उपछाया जो पहला स्पर्श है 28 अक्टूबर की रात को ग्यारह बज के बत्तीस मिनट पर हो जाएगा।
और प्रतिछाया से पहला स्पर्श रात्रि एक बजकर छः मिनट पर रहेगा। और इस चंद्र ग्रहण का परम ग्रास यानी कि जिसमें ग्रहण का सबसे ज़्यादा प्रभाव रहेगा वो रात्रि एक बजकर के चौवालीस मिनट पर रहेगा और प्रतिछाया से अंतिम स्पर्श रात्रि दो बजकर बाईस मिनट पर रहेगा और उपछाया से अंतिम स्पर्श रात्रि तीन बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। इस चंद्र ग्रहण खंड ग्रास की कुल अवधि एक घंटा सोलह मिनट की रहेगी और उपछाया ग्रहण की कुल अवधि लगभग चार घंटे तीस मिनट की रहेगी। भारत भारत की में ये चंद्रग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा? तो देखिए, ये चंद्रग्रहण यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक, हिंद महासागर, अंटार्कटिका में दिखाई देगा। इसके अलावा ये ग्रहण भारत में भी दिखाई देगा। भारत में ये चंद्रग्रहण आंशिक ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। भारत में प्रत्येक यानी क्षेत्र में दिखाई देगा, हर राज्य में दिखाई देगा। और इसमें गर्भवती महिलाओं को बहुत सावधानी बरतने की जरूरत, खासकर गर्भवती महिलाएं बाहर न निकलें, खान पीन की चीज़ों में ध्यान रखें, क्योंकि ग्रहण का सबसे ज़्यादा प्रभाव गर्भवती महिलाओं पर होता है। तो ग्रहण के समय तुलसी के पत्ते अपने पास रखें और जैसे कि मूर्ति को न छुएं, पूजा पाठ न करें, धार्मिक पुस्तकों का पाठ करें, महामृत्युंजय मंत्र ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्ण, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। गर्भवती महिलाएं ग्रहण के बाद दान दक्षिणा जरूर करें, यथासंभव हो तो घर में गंगा जल का छिड़काव करें और फिर नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके दान जरूर करें। तो गर्भवती महिलाओं को यानी विशेषकर चाकू, सुई, कैंची, धारदार वाली वस्तु बिल्कुल नहीं छूनी है ग्रहण के समय, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय शनिदेव, जय चंद्रदेवाय नमः।